हे दोस्तों, आप सभी का फिर से स्वागत है सरकारी जॉब्स पूर्व यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज हम देश की जानी मानी टॉप कंपनियों में से एक TVS Electronic लिमिटेड में आई हुई जॉब की वैकेंसी के बारे में बात करने वाले हैं। और इसमें जो है, जिन लोगों का 10th twelfth ITI diploma pass हो चुका है तो वे लोग एलिजिबल होंगे अप्लाई करने के लिए। और आप लोग यहाँ पर अप्लाई कैसे करेंगे, इसके बारे में आगे चल करके मैं आपको फुल डिटेल देने वाला हूँ, क्योंकि यहाँ पर जो आप लोग को कहीं पर जाने की ज़रूरत नहीं है। आप जो है घर बैठे बैठे भी अप्लाई कर सकते हैं। और ये यहाँ पर जो है फील्ड सर्विस इंजीनियर की ये पोस्ट के लिए वैकेंसी आई हुई है, तो आज हम इसी के बारे में बात करेंगे। और साथ ही साथ इसमें जो है आप लोग की क्वालिफिकेशन के वाइज ही सैलरी का पैकेज रखा गया है, जो कि बारह हज़ार से लेकर के पंद्रह हज़ार तक के जाएगा। और प्लस में भी हो सकता है कई प्रकार के अलाउंस जुड़ जाएंगे उसके साथ में। इसके बारे में भी फुल स्ट्रक्चर में आगे चल करके आपको बताने वाला हूँ। एक और बात, अगर आप इसी जॉब की इन्फॉर्मेशन पाते रहना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा सकते हैं और आप हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक कर सकते हैं डेली जॉब अपडेट पाते रहने के लिए। सभी लिंक आपको नीचे में मिल जाएंगे। और भी कई जॉब्स हैं जो कि मैंने पीछे अपलोड करके रखी हुई है। अब चलते हैं यहाँ पर, कंपनी का नेम मैंने आपको बता चुका है, TVS Electronics लिमिटेड। और ये इसकी जो जॉब की लोकेशन रहेगी दिल्ली एनसीआर में आपको वहाँ पर जो पोस्टिंग दी जाएगी। अब यहाँ पर देख लेते हैं कंपनी के बारे में कुछ डिटेल्स लिखी हुई है और साथ ही साथ कुछ वर्क से रिलेटेड भी आप चाहें तो वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं। जैसे कि ये TVS electronic limited part of TVS group, और टीवी यहाँ पर जो डिज़ाइन, मैन्युफैक्चरिंग और डिस्ट्रीब्यूशन का काम यहाँ पर किया जाता है प्रोडक्ट्स का, और वही काम आपका रहेगा फील्ड सर्विस इंजीनियर का। इसमें जो है आप लोग के प्रिंटर, कीबोर्ड, मोबाइल, माउस और यहाँ पर पावर सप्लाईज और सेट टॉप बॉक्स आ जाते हैं। ये सभी प्रोडक्ट्स रहेंगे TVS Electronic लिमिटेड के अंतर्गत में। आगे चलते हैं, यहाँ पर जो है looking for field service engineer laptop and desktop. तो ये लैपटॉप एंड डेस्कटॉप के लिए निकाला गया है। मोबाइल फ़ोन वगैरह भी है, लेकिन लैपटॉप एंड डेस्कटॉप के लिए ये जो एक डिपार्टमेंट है उसके लिए आपको वहाँ पर भेजा जाएगा। क्वालिफिकेशन की बात कर लेते हैं तो आपका दसवीं के या फिर आ, जो बारहवीं होना चाहिए, या फिर कंप्यूटर हार्डवेयर डिप्लोमा होना चाहिए, डिप्लोमा में कंप्यूटर हार्डवेयर के साथ में, और या तो फिर आपके पास ITI होना ज़रूरी है। तो ये तीन चार जो मैंने आपको बताया क्वालिफिकेशन, इनमें से किसी एक में भी आपका पास होना ज़रूरी है। अब एक्सपीरियंस की बात कर लेते हैं, तो अगर आपके पास एक्सपीरियंस नहीं भी है तो भी आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि फ्रेशर्स और एक्सपीरियंस बहुत यहाँ पर यहाँ पर लिखा हुआ है, जा सकते हैं। पोजीशन के बारे में देखा जाए तो जो पोजीशन है आप लोग को, चाहे आप ITI के हो या फिर डिप्लोमा के या फिर टेंथ ट्वेल्थ के, आप लोग को फील्ड सर्विस इंजीनियर की यहाँ पर पोस्ट दी जाएगी, जो कि मैंने आपको वीडियो की शुरुआत में बताया हुआ था। अब यहाँ पर सैलरी और जो बेनिफिट का स्ट्रक्चर देख लेते हैं, तो जो salary range of for experience candidate यहाँ पर देख लेते हैं हम, जो दसवीं के कैंडिडेट हैं, दसवीं और बारहवीं के, उन लोग को यहाँ पर दस हज़ार के आसपास में सैलरी दी जाएगी, दस से ग्यारह हो सकती है ये।
थोड़ा सा। और यहाँ पर जो IT के जो कैंडिडेट हैं उन लोग को तेरह हज़ार के आसपास में सैलरी दी जाएगी। और जो डिप्लोमा के कैंडिडेट हैं, जिन लोगों ने कंप्यूटर हार्डवेयर से अपना डिप्लोमा कंप्लीट करके रखा हुआ है, उन लोग को पंद्रह हज़ार के प्लस में यहाँ पर सैलरी दी जाएगी। ये सभी सैलरी प्लस में है, इसके आगे भी बढ़ सकती है क्योंकि यहाँ पर आपके अटेंडेंस अवार्ड भी जुड़ेंगे जो कि 800 से लेकर के एक हज़ार रुपये तक के जा सकते हैं। और साथ ही साथ ओवर टाइम का भी रेट आपको यहाँ पर अच्छा खासा मिल जाएगा। और अब यहाँ पर जॉब की लोकेशन के बारे में देख लेते हैं। तो जो जॉब की लोकेशन है वो दिल्ली एनसीआर में होने वाली है। हम अप्लाई करने के प्रोसेस पर जल्दी आएंगे। पहले मैं आपको बता दूं कि पासिंग आउट ईयर क्या क्या रखा गया है और एज लिमिट क्या है यहाँ पर। तो जो एज लिमिट की बात करते हैं पहले, तो मिनिमम 18 साल रखी गई है और मैक्सिमम यहाँ पर 28 साल तक के जा सकते हैं। ITI डिप्लोमा सभी के लिए एक ही है। और जो पासिंग आउट ईयर है 2015 से लेकर के जो कैंडिडेट 20 तक के पास हो चुके हैं वे लोग यहाँ पर जा सकते हैं। अब यहाँ पर देख लेते हैं नोट्स में कुछ। तो यहाँ पर जो आप लोगों के पास टू व्हीलर कंपलसरी होना चाहिए और इमीडिएट जॉइनर जो है वही प्रेफरेंस में ज़्यादा यहाँ पर लिए जाएंगे, इमीडिएट जॉइनर्स प्रेफर्ड। अब यहाँ पर जो इंटरेस्टेड कैंडिडेट है अप्लाई करने के लिए, उनके लिए मैं प्रोसेस बता देता हूँ कि क्या करना है। आपको एक रिज्यूम सेंड कर देना इनके ईमेल पर। दो ईमेल यहाँ पर दिए जा रहे हैं, यहाँ पर वैसे किसी एक में भी ईमेल में आपको जो अपना रिज्यूम सेंड कर देना है। और जो लोग सेलेक्ट किए जाएंगे उनको वो खुद ही रिप्लाई करेंगे, आपको वापस से बार बार रिज्यूम भेजने की ज़रूरत नहीं है। एक बार ही आप एक अच्छा खासा रिज्यूम बना के यहाँ पर भेज दीजिए। फिर भी कोई डाउट है या प्रॉब्लम है तो मुझे आप कमेंट करके नीचे में पूछ सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई दे दूंगा। और नीचे में कई और भी लिंक्स हैं ताकि आप वहाँ पर जा कर के देख सकें अपनी क्वालिफिकेशन के वाइज जॉब्स।